जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, बिना खिलाए पिलाए सिर्फ नाम से ही घर बैठे बैठे 20 मिनट में किसी को भी अपने वश में कर सकते हो महाकाली वासीकरण। जी हाँ भक्तों, आज जो मैं आपको वासीकरण बताने जा रही हूँ माता काली का, ये सबसे ज़्यादा पावरफुल वासीकरण है और ये एक ऐसा वासीकरण है जो किसी के मतलब बुरे काम के लिए इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसका इस्तेमाल किया जाता है जैसे कि आपका कोई फैमिली मेम्बर, कोई बहन भाई, कोई भी आपका बाप हो, तो जब वो गलत रास्ते पे चलता है, जैसे कि शराब पीना, नशे करना और घर में लड़ाई झगड़े करना, तो ये सब चीज़ें जब कोई गलत रास्ते पे चलता है तो उसको इस वासीकरण से आप सही रास्ते पर लेकर आ सकते हैं। अभी देखिए, मैंने काफ़ी सारे भक्त देखे हैं जिनके घर में ऐसा हकीकत में होता है, जैसे उनका भाई है, कोई बहन है, कोई उनके पापा या कोई माँ, कोई भी मतलब घर में फैमिली मेम्बर ऐसा है जो आपके घर में डेली दारू पीता है और दारू पी के रोज़ कलेश होता है। तो जब कोई भी व्यक्ति गलत रास्ते पर चले जाता है ना, तो उसे हमें अपने वश में करना चाहिए और उसको सही रास्ते पर लाना चाहिए। वो दारू भी छोड़ दे और ना घर में लड़ाई झगड़े करे, ना ही कोई डिमांड करे। तो मैं जो आपको इस वीडियो में महाकाली का वासीकरण बताने जा रही हूँ, ये केवल लोगों को सही रास्ते पर लाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और आप इसे अपने घर बैठे-बैठे ही कर सकते हैं। तो चलिए भक्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। मेरी हाथ जोड़ के सभी भक्तों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा महाकाली के भक्तों तक शेयर कर देना। ज़रूरी नहीं है माँ काली के भक्तों तक ही शेयर करोगे। मेरा कहने का मतलब है, जो कोई व्यक्ति गलत रास्ते पे चल रहा हो, घर में लड़ाई झगड़ा करता हो, दारू पीता हो, नशे करता हो, तो उनको इस इन सब चीज़ों से छुटकारा दिलाने के लिए आपको माँ काली का वासीकरण करना पड़ेगा। और इस वीडियो को जितना आप शेयर करोगे सभी भक्तों के घर में सुख शांति रहेगी और कोई भी उनके घर में शराब को हाथ नहीं लगाएगा, ना किसी नशे पानी को हाथ लगाएगा और बल्कि वो भक्ति भाव में जुड़ जाएगा। सबसे पहले इस वासीकरण को आपको करना कैसे है, जैसे देखिए एक वासीकरण होता है कि जैसे हमें किसी को अपने वश में करना है तो उसे हमें कुछ खिलाना पिलाना पड़ता है, समझ रहे हो, जैसे कुछ मीठे में दे दिया। अधिकतर करके किसी को भी वश में किया जाता है तो मीठे में ही दिया जाता है। कोई भी मीठी चीज़ हो उसमें ही वासीकरण सबसे तेज़ होता है। अब जो आपको वासीकरण करना है, किसी को खिलाना नहीं है ना किसी को पिलाना है, सिर्फ आपको नाम से करना है। जिसको भी आप अपने वश में करना चाह रहे हो उसका बस आपको नाम पता होना चाहिए। उसका नाम आपको पता है तो आप उसे घर बैठे बैठे वश में कर सकते हो। और केवल वही व्यक्ति इस कार्य का इस्तेमाल करेंगे जो अपने घर में माँ काली की पूजा करते हैं, जो माँ काली को सच्चे मन से मानते हैं। जो भक्ति नहीं करते हैं वो इस चीज़ का इस्तेमाल ना करें। सबसे पहले वासीकरण करने के लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ में एक आपको नींबू लेना है, दूसरी चीज़ में आपको ग्यारह साबुत फूल वाली लौंग ले लेनी है, तीसरी चीज़ में आपको एक लेना है हत्ता जोड़ी, और चौथी चीज़ में आपको एक लेना है सरसों के तेल का मट्टी का दिया। ठीक है, अब आपको क्या करना है, खुली जगह पे जाना है, जैसे कि आपकी छत हो, वहाँ पे आपको जैसे वो होती है कॉलेज होती है और वो होता है चौक होती है, उससे आपको गोल धारा बना लेना है माँ काली का नाम लेके, उसमें बैठ जाना है। अंदर बैठ के सबसे पहले दिया जलाना, दिए की जो बाती है रुई की रखना और दिए का जो मुंह है अपनी ओर रखना। हत्ता जोड़ी आपको ऑनलाइन ख़रीद लेनी है। हत्ता जोड़ी एक ऐसी चीज़ है जो हमेशा तांत्रिकों के पास मिलती है। तांत्रिक लोग हत्ता जोड़ी के ज़रिए से ही किसी को भी बस में कर लेते हैं। तो आपको सबसे पहले जो ग्यारह आपने लौंग लिए वो आपको नींबू में गाड़ देनी है। ठीक है, नींबू को काटना नहीं है चक्कू से, साबुत नींबू में ग्यारह लौंग आपको गाड़नी है उस व्यक्ति का नाम लेके जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं, जिसको आप सही रास्ते पे लाना चाहते हैं। और नींबू को आपको रख देना है दिए के आगे, जो दिया आपने जलाया है। हत्ता जोड़ी अपने हाथ में लेना और माता का मंत्र बोलना, ओम महाकाली बस फट स्वाहा। ठीक है, ये मंत्र है जो कि है बीज मंत्र। ये बोलते ही उस व्यक्ति का नाम बोलते रहना इकतालीस बार, जिस व्यक्ति को आप बस में करना चाहते हो। देख लेना बीस मिनट में वो आपकी बस में होगा। तो चलिए अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामना पूरी करें, खुश रहे आप और आप लोगों का परिवार।